यह हमारी फैब्रिक की कटिंग हो गई थी अब हमें इसमें बनाना है तो मैं इसमें बोटनेक करने वाले हैं और मैं बैक में थोड़ा पैटर्ण डालने वाली हूँ इसलिए मैं अस्तर में इसे कट कर लेती हूँ तो बोटनेक के लिए आपको हमेशा जो नेक विड रहेगी आपकी वो थोड़ी यूजियल से ज्यादा रहती है वाने चार इंच रहती है इसमें पाइपिंग लगाने वाली हूँ इसलिए मैं पावने चार इंच यहां पड़ी नेक विड ले रहे हूँ और नेक की जो है बैक नेक लेंग में धाई इंच लेके इस तरीके से शेप लगा दे रही हूँ बोटनेक का राउड में चीक है अब मैं जो पाटन बनाऊंगी वो खुछ इस तरीके से रहेगा तो मेरी टोटल यहां से मैं तू इन्चीस डाउन लेती हूं चीक है और टोटल जो मेरी बैक लेंग मेक लेंप है वह है वैँस माशल्य कि तो यहां पर यह पॉइंट मार्क करती। चीक है यहांसे मैठाये लिया यहां से दो लिया और यहां से साड़ साथ इंच पर एक मार्किंग लगा रहाँ अब यह मार्किंग हमें यहां पर अटेच कर देनी है इस तरीके से यहां से आप देढ़ 2 इंच नीचे आए और इस तरीके से यह मार्किंग लगा लेज़ें यह भी हमें मार्किंग इस तरीके से इधर जॉइन करना है लेकिन ध्यान रहे कि हमें ज्यादा डिप नहीं जाना है इधर ज्यादा आपको बाहर नहीं आना है यह साड़े चार इंच तक ही आना चाहिए उससे ज्यादा अगर आता है तो यहां पर आपके इनर गार्मेंट के बेरिश दिख सकते हैं इस तरीके से इसे मार्किंग कर लेना है और अब मैं इसे कट कर लेती है इस तरीके से यह शेट भी हमें कट कर लेना है प्रेंट नेक भी अभी में सरी बैक नेक का भी एक पोर्शन है यह भी में अभी कट कर लेती है सेम इसी तरीके से में में फैब्रिक की कटिंग कर लेती है अब यह हमारा फ्रेंट है कि बहुता है और फ्रेंट में भी नेक का मार्किंग कर लेती हूँ क्यूंकि मैं साथ एक साथी पूरा है पारिटिंग करने वाली हूँ उसवजे से इसकर मार्पिंग लगा लेंही हैं , जैसे हमने अभी लगा था नेक वेड्ट § 6 कि अगर आप कैमोर पह लेना है किस थी कर पैपिंग लेकर शेप लगा कि फ्रंट में भी में थोड़ा सा एक की होल बनाऊंगी तो इसके लिए टू इंचिस डाउन आना है और जस्ट जो भी शेप में आपको की होल बनाना है इसका यहां पर शेप ब्रॉब करना है इस तरिके से नेक का कटिंग कर लेना है यह सेम आपको आपके में फैब्रिक में भी करना पड़ेगा इस तरिके से यह ओपन होकर दिखेगा अब ऐसे ही सेम में में फैब्रिक पर कट कर लेती है हम आपके पर जो इस दो कर दोख दो में गेवाव कर दो कर दो exactamente